दर्शकों, विपक्ष ने मानो ठेका ही ले रखा है कि कैसे भी करके Loksabha चुनाव 2024 में मिले जनमत का अपमान करना है। विपक्ष को जनता ने अधिक सीटें देकर कहा कि आप मजबूत विपक्ष की भूमिका में रहें, लेकिन सत्ता की ऐसी हनक है विपक्षी दलों को कि कैसे भी करके इंडिया की सरकार बनाना चाहते थे, जिसके लिए खूब हाथ पांव पटके गए और जिस पर से अब खुलासा भी होता जा रहा है। विपक्ष ने जनमत का अपमान करने का पूरा मन लिया था, जिसका खुलासा खुद JDU के नेताओं ने भी कर दिया कि इंडी अलायंस ने पूरा मन बना लिया था कि Nitish Kumar को पीएम पद भी दे देंगे, लेकिन नीतीश बाबू ने ठुकरा दिया क्योंकि वो जानते हैं कि विपक्ष आज फंस गया है तो उनकी पूछ कर रहा है। लेकिन जब वो इंडी अलायंस बना रहे थे तब उनका किस कदर से अपमान किया गया, शायद वो भूले नहीं और विपक्ष के मंसूबों पर पूरी तरह से पानी फिर गया और विपक्ष को अब विपक्ष में बैठना होगा। दर्शकों, आपको आज हम कुछ कारण बताएंगे कि आखिर क्यों नहीं नीतीश वापस से जाएंगे विपक्ष की तरफ और इंडी अलायंस की तरफ। मुख्यमंत्री Nitish Kumar अक्सर चर्चा में रहते हैं और चर्चा का कारण भी खुद बनते हैं। हाल ही में नवादा की जनसभा में आत्मविह्वल होकर पीएम Narendra Modi के पैर छूने की कोशिश की। सेंटर हॉल में Narendra Modi को एनडीए का नेता चुनने के दौरान दमदार तरीके से डटे रहे। अपने आकर्षक संबोधन में पीएम का मान रखा और भावुकता भरे क्षण में एक बार फिर पैर छूने की कोशिश की। Nitish Kumar का ये बड़प्पन है, वो प्रधानमंत्री को हमेशा अपनी विनम्रता से झुकने को मजबूर कर देते हैं। PM Modi इतनी ही गर्मजोशी से उन्हें उठाकर गले लगाते हैं। याद कीजिए, इस चुनाव के दौरान न जाने कितनी बार कह गए, कुछ दिन के लिए उधर चले गए, अब कभी भी नहीं जाएंगे, हमेशा साथ रहेंगे। ये एक दौर था जब पीएम Narendra Modi से नाराज Nitish Kumar ने इंडिया गठबंधन को खड़ा करने में अपनी पूरी ताकत लगा दी। लेकिन इंडिया गठबंधन की पहली ही मीटिंग में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद ने Rahul Gandhi को दूल्हा और शेष को बराती कहकर Nitish Kumar के मुहिम को झटका दे दिया। फिर Rahul Gandhi ने ममता बनर्जी के हवाले से यह कहकर Nitish Kumar को धोखा दिया कि वे नहीं चाहते हैं कि आपको कन्वीनियर बनाया जाए। अंत तो बड़ा ही कड़वा हुआ जब खड़गे साहब को ममता बनर्जी ने पीएम के रूप में नाम आगे कर दिया और लगे हाथ अरविंद केजरीवाल ने समर्थन भी कर दिया। यानी इंडिया गठबंधन में लालू यादव, Rahul Gandhi, ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल सब कुछ न कुछ षड्यंत्र रच रहे थे। ऐसे में से सम्मान एनडीए में बतौर सीएम के रूप में Nitish Kumar की वापसी कहीं न कहीं Narendra Modi के प्रति समर्पण का भाव जगा गया। और तो और Loksabha परिणाम आने के बाद भाजपा नेतृत्व ने वर्ष 2025 विधानसभा चुनाव का सीएम चेहरा भी घोषित कर दिया। Nitish Kumar लगातार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा हेतु प्रयासरत रहे, कई कार्यक्रम चलाए। यह उम्मीद केंद्र सरकार से कर सकते हैं और यह कोशिश भी होगी। पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाने की इच्छा भी यहीं पूरी होगी। एक समाजवादी नेता के कारण जातीय जनगणना और जनसंख्या के अनुसार आरक्षण की उम्मीद भी इसी एनडीए की सरकार से। सो भावुक होने की कम वजह रही। जिस तरह से JDU नेता केसी त्यागी ने पोल पट्टी खोली है विपक्ष की, वैसे ही सवाल तो अब यह खड़े होने लगे हैं कि क्या वाकई विपक्ष लोकतंत्र की रक्षा करना जानता है या सिर्फ दिखावा है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।